हाय गाइस, आज के इस ट्यूटोरियल में हम लोग बात करेंगे Operator overloading के बारे में। Operator overloading क्या होता है, सबसे पहला सवाल। सो Operator overloading होता है जब हम किसी ऑपरेटर को कोई एडिशनल मीनिंग प्रोवाइड करते हैं। It means कि जैसे कि अगर एग्जांपल एक लें हम लोग, जैसे कि प्लस है, ठीक है, प्लस एक ऑपरेटर है जिसको कहा गया है कि आप दो इंटीजर वैल्यू को ऐड करें। ओके, ये हमारे C Programming या फिर C++ प्रोग्राम में इसको डिफाइन किया गया है, प्री डिफाइंड है प्लस ऑपरेटर कि ये दो इंटीजर वैल्यू को ऐड करेगा, ये प्री डिफाइंड है। ओके, ना इसको हम लोग एक एडिशनल मीनिंग देंगे, यानी कि इसको हम लोग खुद से डिफाइन करेंगे। अब मतलब खुद हम लोग इसको एक डिफिनेशन देंगे कि आप दो इंटीजर को ऐड करते हैं, ठीक है, लेकिन आप, मैं जो आपको काम दे रहा हूँ आप वह काम भी कीजिए। जैसे कि मैं इसको अगर काम देता हूँ, ये दो इंटीजर को इंटीजर वैल्यू को ऐड कर सकता है, जैसे कि टू और थ्री को, मान लीजिए कि ए और बी इसके वेरिएबल्स हैं। ओके, तो ये ए और बी को ऐड कर सकता है, ये इसका प्री डिफाइंड डेफिनेशन है कि हाँ प्लस क्या करेगा, दो इंटीजर वैल्यू को ऐड करेगा। अब मैं इसको एक एडिशनल मीनिंग दे रहा हूँ कि आप मेरे क्लास में जो दो ऑब्जेक्ट्स हैं ओबीजे और ओबीजे वन, आप इसको ऐड कीजिए। ये मुझे इस ऑपरेटर को बताना पड़ेगा कि आप इसको ऐड कीजिए। तो इस तरह का जब हम लोग डिफाइन करते हैं किसी खास ऑपरेटर के लिए, जैसे कि मैं यहाँ प्लस ऑपरेटर है, तो इसको हम लोग खुद से डिफाइन कर रहे हैं इसका टास्क कि इसका टास्क क्या होगा। इसका टास्क होगा दो ऑब्जेक्ट्स को ऐड करना, दो इंटीजर वैल्यू को ऐड करना, ये ऑलरेडी प्री डिफाइंड है इसके लिए, लेकिन दो ऑब्जेक्ट्स को ऐड करना ये डिफाइन प्री डिफाइंड नहीं है। इसको हम लोग डिफाइन कर रहे हैं कि हाँ आप प्लस ऑपरेटर आप दो ऑब्जेक्ट्स को ऐड कीजिए। तो जब इस तरह का एक एडिशनल मीनिंग दिया जाता है किसी ऑपरेटर को, तो वह कहलाता है Operator overloading. जब हम लोग Operator overloading करते हैं, जैसे कि जहाँ जैसे कि मैंने आपको यहाँ एग्जांपल में दिखाया कि एक प्लस ऑपरेटर जो है ये दो इंटीजर को ऐड करता है, और यहाँ हमने उसको खुद से डिफाइन किया है कि आप दो ऑब्जेक्ट्स को ऐड करें। तो जब हम लोग इस तरह से Operator overloading करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि इस प्लस का जो भी प्री डिफाइंड मीनिंग है, जो कि है दो नंबर्स को ऐड करना, ये कहीं गायब हो जाएगा। मतलब हम लोगों ने चूँकि यहाँ इसको एक नया मीनिंग दिया हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि ये दो दो इंटीजर वैल्यू को अब ऐड नहीं कर सकता, ऐसा नहीं है। ये नॉर्मल फंक्शन, इसका जो भी नॉर्मल फंक्शन है वह अलाइव रहता है, चाहे आप उसको खुद से डिफाइन क्यों ना कर दें।
ओके, मेरे कहने का सिंपली मतलब इतना ही है कि अगर आपने किसी Operator को खुद से डिफाइन किया है कि उसका क्या टास्क है, नया टास्क क्या है, तो वह नया टास्क तो करेगा ही, साथ में अपना उसका जो पुराना काम है वह भी वो जारी रखेगा। ओके, क्लियर है यहाँ तक? सो, यही है Operator overloading. ये सब ऑपरेटर्स हैं जिनको हम लोग ओवरलोड कर सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है list of operators that can be overloaded. Plus है, नेगेटिव मतलब माइनस साइन है, एस्ट्रिस्क है, ये डिवीजन साइन है, मे बी परसेंटेज, और जो भी यहाँ साइन आपको दिख रहे हैं, ये आपको मेरी वेबसाइट से ये पूरा लिस्ट आपको मिल जाएगा। W dot Geeky Shows dot com पर आप जाकर लिंक में आपको प्रॉपर लिंक में मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ आप क्लिक करके ये पूरा लिस्ट देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। ओके, तो ये जो ऑपरेटर्स हैं इनको आप ओवरलोड कर सकते हैं। ये कुछ ऐसे ऑपरेटर्स भी हैं जिनको आप ओवरलोड नहीं कर सकते, चलिए उसको भी देख लेते हैं। ये जो Operator है, ये सॉरी, ये जो ऑपरेटर्स हैं ये ऑपरेटर्स ओवरलोड नहीं किया जा सकते, ठीक है। ये इसके बारे में तो हम लोग जानते हैं, इसको मेंबर सिलेक्शन कहते हैं, मतलब ऑब्जेक्ट के थ्रू हम लोग मेंबर को एक्सेस करते हैं तो ये मेंबर सिलेक्शन कहा जाता है। ओके, ये जो Operator है अभी तक हमने इसके बारे में देखा नहीं है, तो ये member selection through pointer to function कहलाता है। इसको आप रिसोल्यूशन है और ये साइज ऑफ है और ये कंडीशनल Operator है। ओके, सो ये जो ऑपरेटर्स हैं ये ओवरलोड नहीं किए, किए जा सकते हैं, इनका जो मीनिंग ऑलरेडी डिफाइंड है वही है, इसको हम लोग एडिशनल मीनिंग नहीं दे सकते। ना ये कुछ रूल्स हैं, general rules for Operator overloading जो आपको पढ़ना है। You can not define new operator such as something like this. You can not redefine, redefine the meaning of operators when applied to built in data types. ये सभी आपको पढ़ने हैं, ठीक है। मैं तो पूरा पढ़ने वाला नहीं हूँ, लेकिन ये जो नोट्स है ये आपको मेरी वेबसाइट पर मिल जाएगा, लिंक, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहाँ से आप इसको पढ़ सकते हैं और आपको ये पढ़ना चाहिए। ओके, इससे आपको बेसिक नॉलेज मिल जाएगा कि क्या-क्या रूल होता है Operator को ओवरलोड, ओवरलोड करने का। यहाँ देखिए, unary operators declared as member function take no argument, if declared as global function they take one argument. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है। Okay, then binary operators declared as member function take one argument, if declared as global function they take two arguments. If an operator can be used as either a unary, unary or a binary operator, you can overload each use separately. Okay, तो ये overloaded और operators cannot have default arguments. तो ये कुछ रूल्स हैं जिनको आपको पढ़ना चाहिए क्योंकि ये एक्चुअली काफ़ी काम आते हैं। ओके, देन इस वीडियो के लिए इतना ही। Thanks for watching.